आज नाम एकम मैं हूँ मालीक अलिक खान और टॉपिक सीवी राइटिंग के साथ आज मैं आप तमाम लोगों को एक ओडियो की फॉर्म में प्रेजेंटेशन देने के लिए हाजर हूँ तो टॉपिक है हमारा सीवी राइटिंग जसे करिकिलम वीटे भी कहते हैं पहली बात हम ने किया है कि व Wool एक्रण कीवी होती क्या है इसका मंकसाद कोर्स अफ लाइफ ता है इसके उलावा जो है लाख् Ahí कोंट होता है कि किसी जौब के लिए अपलाये करते तो उसकी जरुरत होती है अब इस CV में होता क्या है? होता ही है कि जी हमारी education, skills, experience इस सारी चीज़ें जो हैं एक जगह summarize हो जाती हैं और इसके बाद हम इस काबिल हो जाते हैं कि अपनी सारी चीज़ों को एक जगह पर showcase कर सकें CV को resume के नाम से भी जाना जाता है या resume भी इसको बोला जाता है जिसके मानी summary के होते हैं फ्रेंच का basically यह word है जबके CV जो है Latin phrase है अचा अब मामला यह है कि इस CV को लिखा किस सरा से जाएं तो seven steps है CV को लिखने के लिए सबसे पहला point है कि include your contact information पहला तरीका यह है कि आप अपनी जो complete contact information है जिसमें आपका मुकमल नाम, phone number, email address जबके आपका जो घर का जाती पता है यह optional होता है लेकिन आपको phone number, email address और अपना मुकमल नाम ज़रूर देना सही है दूसरी चीज़ है detail your academic history in reverse chronological order यानि इसके अंदर यह है कि आपने अपनी achievements को post doctoral programs के तहताना है यानि अगर अभी आपने अपना BS complete किया है तो आप BS से पहले FAC, FA जो भी आपने पोर्ज किया है उसको लिंक करेंगे उसके बाद तीसरी बात है record your professional experience यानि आप अपने professional experience के बारे में बताएं कि आपने किन किन organizations के साथ काम कर रखा है वहाँ पर आपका designation क्या था, job title क्या था, employment का status क्या था, आपकी recent job क्या थी और आप वहाँ पर job duties किस तरह से करते थे, आपको वहाँ पर experience किस तरह से गेन हुआ और आपकी वहाँ पर achievements क्या कुछ थी चोती चीज़ है जी, include relevant skills and qualification यानि अपनी जो relevant skills हैं जो आपकी मुताले का महारत है या इसको एक skills section के तोर पर अलहदा से मुशखस कर सकते हैं और आप ये बता सकते हैं, इसको बकाइदा तोर पर highlight कर सकते हैं अपनी CV में इसके अंदर आपकी hard skills भी हो जाएंगी, आपकी soft skills भी include हो सकती हैं जो के आपको इस job के लिए best candidate बनाएगा पांच्वे चीज़ है list honors and awards अच्छा ये थोड़ा सा एहम section इसलिए भी है के जब भी कोई CV आपकी read out कर रहा होता है तो वो आपके वो awards या वो तमगे देख रहा होता है तो ये आपके वो कंधे के तमगे हैं जो आप वो दिखाएंगे तो आपको ज्यादा इज़त मरतबा वकार और सारी चीज़ों को कोट करना बेहत जरूरी है इसके अंदर आप अवार्ड नेम बता सकते हैं अपना अवार्ड येर बता सकते हैं कि मुझे इस येर में इस और्गनाइजेशन से अचा अवार्ड अब पाकिस्तान में अगर हम बात करें तो जरूर नहीं अवार्ड कोई ट्रॉफी हो या कोई कप आपको थमाया जाए ये सर्टिफिकेट्स भी हो सकते हैं बस आपको ज हैसियत से यारिस एथवार से काम किया च्छटा पॉइंट है इंक्लूड रेलेवंट पब्लिकेशन और प्रेजंटेशन बाज उकात यह होता है कि एक पब्लिकेशन की और दिगर चीजों की एक यूरिश और एक अंबार लगा दिया जाता है जी यहां से हवाला देखें य यह पब्लिकेशन है यह प्रेजंटेशन है ऑथर के नेम आ रहे हैं डेट्स लिखी जा रही है समरी बन रही है पेज आ रहा है तो इकलूड सिर्फ रेलेवंट चीज़ें करें कहने का मकसद यह है कि बताएं जरूर लिखें जरूर लेकिन वो तमाम चीज़ें जिनकी ज्य को कोई भी और्गनाइजेशन या कोई भी इदारा जो है अगर आपको हायर कर रहा है और आपको आपकी सिर्फिस को जो है हासल करना चाहरा है तो वो यह जरूर देखेगा कि इसके कितने बंदों के साथ लिंक है या इसकी पब्लिक में जिसको हम पी यार बोलते हैं इसकी को यह जरूर देखता है इसमें आप अपनी और्गनाइजेशन का नाम लिखें अपनी जियोग्राफिक लोकेशन की बात करें चैप्टर्स की डेट्स की अपनी अक्टिव मेंबर्शिप की बात करें जिसके अंदर आप अक्टिव रहे हैं तो यह एक अच्छा इंपक्ट अवर आल आपके CV रीडर पर अब जब हमें यह पता लग गया है कि लिखने के साथ पॉइंट्स हैं तो अब हमें यह पी पता होना चाहिए कि एक CV को कितना तवील कितना लंबा होना चाहिए तो CV के लिए जो स्टेंडर्ड CV है उसको A4 साइज के दो साइट से ज्यादा का अचाहिए अचाहिए तो सेफ स्पेस ओनली इंक्लूड दा में पॉइंट आप एजूके शेट अन एक्सपिरियंस अब इसमें यहां पर एक चीज यह बताई गई है कि स्पेस को सेव करने के लिए चुके जादा लंबी सीवी जो है वो जादा चांसिस आए कि वो के एक्सपिरियंस के ऊपर जो हमने साथ नुकात की बात की है इनको हम में में पॉइंट दे कर जिसरह हम बुलेट्स बनाते हैं इस तरह से हम इसको एक जिगा और गनाइज करके आगे प्रिजेंट कर देंगे अच्छा फिर आपने रेलेमेंट इंफरमिशन के साथ जो है स् इसे हट के बात नहीं करनी अगर आप से पूछा जा रहा है या आप सिर्फ बताना चाह रहा है अपने किसी और्गनाइजेशन के एक्सपिरियंस के बारे में तो उसमें आपके चेर्मेन के साथ या जनरल सेकर्टी के साथ लिंक बताने की या रिलेशन्स बताने की तमाम लोग मुझसे जादा बेथर समझते हैं तो ये उसके साथ जो है अगर ये सारी चीज़ा आप पहले कोट कर चुके हैं तो इनको अपनी सीवी के अंदर रिपीट ना करें चुक्छे कवर लेटर का एक अपना इंपक्ट है और सीवी का एक अपना इंपक्ट है वणे डेकूरेटिव किसम पonder drinking की प aurnt जो हैं वह यूज़ करने लग जाते हैं लेकिन ऑ मुझसां पाकिस्तां में इस किसम क कोई ट्रेंड नही आपको इस किसम के सारे फंट से अवायड करना अब आपो आपने करना पिर色 जा ख़यक जा अपने एक ऐसी चीज़ का जो क्लेर हो और दूसरे को आसानी हो से पढ़ने में मोस्ट ऑफ डाइम हमारा ओफिशल या फॉर्मल फॉंट जिसको हम जादतर यूज करते हैं वो टाइम्ज न्यू रॉमन ही है अब जो है एरियल भी यूज किया जाता है तो टाइम्ज न्यू रॉमन और एरियल में से आप हो इसाह एक फॉंट इस्तमाल कर लें अच्छा पॉंट का अब साइस क्या होना चायिए पॉंट का साइस ये है कि फॉंट का साइज 10 से 12 अब देखने को या सुनने को आपको ये फॉंट साइस को चोटा लग medicine कि अब्ते ना बनी और हमें तो हम 14 पे रखते हैं 16 पे रखते हैं तो यह अब 10-12 वाला जो मामला हो गया है इसका क्या किया जाए तो उसके लिए है कि potential employees जो है वो इसी font size के अंदर read out करते हैं अपनी CVS को और वो इसी के अंदर अपने आपको limited रखते हैं तो इसको अब जरा भी unprofessional मत समझिए यह professional ही और professional लोग 10 से 12 तक था ही font इस्तमाल करते हैं अच्छा एक चीज़ जरूर देखिएगा कि font size की तो बात कर लिया लेकिन fonts और font size यह दो चीज़ें अलग-अलग तो इसको consistent होना चाहिए यानि इसमें एक यक्सानियत नजर आए ऐसा ना हो ही बात कर रहे हैं वो किसी और font में है तो एक consistency होने चाहिए उसमें दूसरी बात यह है के section headings जो होती है यानि जो space margins होते हैं उनको आपने अच्छे से break up करना है यानि उनको अच्छे से जो है आपने represent करना है और यह देख लें कि वो जड़ा बड़े ही नजर आए और font size आप उनका 14 और 16 भी रख सकते हैं उनको आप bold भी कर सकते हैं चुकि यह वो headings हैं जो के reader को attract करेंगी अपनी तरफ और reader इनहीं की मदद से आप तमाम की जो cv है वो उसको पढ़ेगा अगली चीज यह है कि reverse chronological order जैसे के मैंने उपर बताया आपको तो reverse chronological में इसको रखिए कोई भी matrix से FSE FSE से आपकी आगे BS आपने किस तरह सकी है और वो मामलात नहीं पूछना चाहता है हर बंदा यह देखना चाहता है कि maximum इसकी जो achievement है यह maximum qualification है वो अब तक क्या रही है और फिर वो reverse chronology में जाता है और पिर आपको पढ़ना पसंद करता है हमें ही ले लें कि हम current affairs हम history को इतनी जल्दी पिक नहीं करते हम पहले recent events के तरब move करते है last time अभी जो PIA वाला एक अफसोसनाक वाकिया जो है आप तमाम के इल्म में है वो हुआ है तो अभी हम PIA के इस accident या इस incident के बारे में जादा जानने के लिए या कोरोना वाइरस के हवाले से जतना भी मामला चल रहा है उसको जानने में जादा दिल्चस्पी रखते है अब हमें माजी में आने वाली भीमारियां वो SARS हो मर्ज हो हम उससे जो है link नहीं करना चाहते हैं या उसके बारे में इतना जानना नहीं चाहते हैं तो हम चुके recent topics के साथ stick out करना चाहते हैं तो यहीं point उसने reverse chronology के अंदर समझाने की गोशिश की है अगली बात है keep it concise by using clear spacing and bullet points आपकी जो CV है इसको नहायत clear होना चाहिए bullet points सीधे साथे कोई इसमें मामला जो है वो दो नमरी का नहीं होना चाहिए सारी चीज़ें जो है वो वाज़े होने चाहिए अच्छा CV का जो layout है वो allow करता है potential employer को यानि एक employer जो अच्छा employer है वो क्या करेगा आपकी CV को बढ़ेगा तो इसमें से जो आपका major content है वो उसको skim out कर लेगा और important points निकाल लेगा और साथ ही में ये फैसला भी कर लेगा कि आप वो suitable आप वो best of the best candidate हैं भी या नहीं अगर आप best हैं तो वो आपको pick out कर लेगा अगर आप नहीं हैं तो वो आपको आपकी headings, sub headings और sections को देखते ही आपके उस सारे break up को देखते ही आपको समझ जाएगा और rejection या selection की तरफ move कर जाएगा अच्छा अब बाज़ों का दिये होता है कि अब हम एक online world की तरफ move कर रहे हैं और दुनिया जो है अब offline से online हो रही है यह आप हमारी classes का ही बेशक्रुजान देख लें जब online की तरफ बढ़ रहा है तो online का मतलब यह नहीं है कि हम बस online में ढाली नहीं सकते या हमने online के दरफ जाना ही नहीं है इसका यह मतलब नहीं है बलके इसका मतलब यह है कि हमें इस online जिंदकी के अंदर भी अपने आपको डालना है तो अगर आप अपनी CV किसी भी post के लिए online drop कर रहे हैं तो उसको white A4 paper के उपर आपने print कर लेना है और एक side print कीजेगा दो side print कतलना कीजेगा चुके एक तो इससे impact अच्छा नहीं पड़ता दूसरी चीज यह है कि कोई भी जो आपका employer है वो इसमें interested नहीं होता कि CV को वो मोड के देखे या उसके next pages देखे चुके वो exaggeration की दरफ चली जाती है बा अक्सर हजरात जो है जाते हुए अपनी CV को आफिस से बिलकुल पहले मोड लेते हैं वो करते तो अपनी असानी के लिए है और अक्सर हजरात उसको बाइक पे या किसी और जगा टांक देते हैं ताकि सहूलत रहे और पार्किंग से इदर बाइक खड़ी की side lock लगा और उद जाती है क्रीज से मतलब यह है कि उसके उपर निशान वाज़ हो जाते हैं जिसको हम अर्दू में सिल्वट बोलते हैं तो सिल्वट है आ जाती है उससे एक आपका fresh impression नहीं जाता और casual सा एक impact पड़ता है employer के उपर यह तमाम बाते सी CV के format के हवाले से अब हम बात करते हैं ए एक अच्छी सीवी के बारे में कि एक अच्छी सीवी हम किस तरह से लिख सकते हैं तो उसका पहला मामला यह है कि यूज एक्टिव वर्ब्स वन पॉसिबल तो एक्टिव वर्ब्स के अंदर आपको खुद भी जो है present में रहना है past या future को इसमें लिंक नहीं करना आपने ज टू assess other things or other things such that आप उन सब को जो है code कर सकते हैं एक जो अच्छी सीवी होती है उसके अंदर कभी भी किसी किसम के spelling या grammar error नहीं होते हैं अगर आपको लगता है कि आप लिखते हुए या fluency में grammar की spelling की mistakes कर लेंगे तो आप उसके लिए एक spell checker अपने साथ रखें इंटरनेट सबसे जादा जो आजकल मशूर spell checker है या grammar checker है वो grammarly के नाम से मौजूद है आपको इसकी extension भी मिल जाती है जिसको आप अपने browser के अंदर जो है add कर सकते हैं इसके लावा इसकी mobile application भी मौजूद इसके आप इंस्ट्रॉल करके अपनी grammar को और even तो अपने text messages को भी spelling error और grammar error free बिना सकते हैं इसरी चीज़ है कि generic रहें overused phrases जो है वो use ना करें यानि hard working multitasker इस तरह की चीज़ें hard working और multitasker एक ही चीज़ है तो लेकिन multitasker थोड़ी सी overused phrase है team player, player team में ही होता है भाई इसमें कोई ज्यादा समझने की बात नहीं है अच्छा instead जो है provide real life examples अच्छा अपनी जाती जिन्दगी के हवाले से बात करें robotic phrase लिखने से robotic चीज़ें बताने से आप शायद अपने आपको तो थोड़ी देर के लिए मुतमईन कर रहे होंगे लेकिन इससे आपका employer कतन मुतमईन नहीं होगा tailor your CV हम भी एक tailor के हैसियत से अपनी CV बना रहे होते हैं जिसमें हमने अपना caller, band, गला और दामन अपने बाजू और जनाब जो जो चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें आपने social media account देखना है, आपने ये देखना है कि local press में कोई चीज ऐसी mention तो नहीं हुई, tailoring CV का मतलब ये है कि आपने सर से पाउं तक उस organization को चांट लेना है, उस organization की एक एक चीज़ आपको पता हो, आपको ये पता हो कि आप कौन सी organization में अपने आपको link करना चाह रहे हैं, आप कौन सी organization का हिस्सा बनना चाह रहे हैं, ताके in future, in case आपको आसानी रहे, और आप बासानी वहाँ पर अपनी services को offer कर सके हैं, एक चीज़ और जो है, इसमें मज़दार सी वो ये है, कि CV को circumstances के हवाले से ढालने, यानि अगर इन दिनों आप परोना वाइरस के situation में कहीं प हाले से जो आप services offer कर सकते हैं, उसके हावाले से बात करें, कि मैं इस टाइम में यह सारी चीज़ें offer कर सकता हूं, या इस टाइम मेरी services regarding मेरे scale यह होंगी, अच्छा फिर आप जो है, अपना chronological order भी बेशक उसी साब से चेंज कर लें, अपनी skills को उसी साब से चेंज कर लें, मिजाल के दोर पर अगर आपने कहीं पर accountant के लिए अपलाय कर रखा है, तो अपनी जो dispensary की जो आपकी certification है, उसको quote करने की जरूरत नहीं है, आप accounts की बात कर रहे हैं, तो अपनी उनी certification को, उनी skills को show करें, जो आपकी उस post से relevant है, अगर आप MS Word में expert हैं, excel जानते हैं, office जानत करना ज्यादा बेतर है, बनिसमते किसी dispensary के course की certification दिखाने के, इसके लाबा जो है, आप page के उपर curriculum vitae, CV या resume का लवज ना लिखें, चुके हर बंदा जानता है, यह आपकी CV ही है, आप इससे थोड़ा सा एक look या impression over smartness का जाता है, और employer पर इसका एक बुरा impact पड़ता है, तो यह लिखने से grace करें, तो ज्यादा बेतर है, अच्छा यह देख लें कि जो आपका email address है, इसे professional होना चाहिए, अब email address आजकल जो cutie princess, it's me, childish queen या इस तरह के जो एक किसम के email addresses हैं, इन से grace करें, professional address रखें, अगर आपको email address professional नहीं मिलता है, मिसाल के दोर पर, अगर एक काना हुसाइन असलम है, तो उसको हुसाइन असलम ही पहले तो username सेच करना चाहिए, अगर वो नहीं मिलता, तो वो कुछ letters का इजाफा कर सकता है, लेकिन यह लिखना, it's me, हुसाइन असलम, at the rate of gmail, yahoo, hotmail, या कोई भी domain साथ लगा लें, तो dot com, तो यह जराजादा मुनासिब नहीं है, professional इसको sound करें, बहतर तरीका ही है, कि आप अपनी email को खुद से public में एक दफ़ा कॉल करके देखें, या खुद से अपने अंदर जो है, इसको कॉल करके देखें, अगर वो आपको बहतर सुनने में मालूम होता है, तो that's the right thing which you need in your CV writing, अच्छा, इसके लाब है, don't lie or regulate on your CV, अच्छा, ये बड़ी चीज जो है, जना आप देखने में आती है, कि बहुत जारे लोग क्या करते हैं, जी CV में मैं तजी A कीता है, मैं तजी O कार रखिया है, तो ये सारे चीज़ें कोट करने का कतन फाइदा नहीं है, बाद में आप जब अपनी services उस, पहले तो जॉब मिलती नहीं है इस तरह से, लेकिन अगर hardly कोई जॉब मिल भी जाए, तो लफज है, खुद एतमादी, वो आपने नहीं आ सकेगी, चुके आप वो चीज़ हैं ही नहीं, जो आप अपने आपको बनाने या जाहिर करने की कोशिश कर रहे है तो कतन अपने आपको वो मत दिखाईए, जो आप हैं ही नहीं, अच्छा, एक और चीज़ यह है, कि इससे क्या होगा, एक तो आप dishonesty कर रहे हैं, इंपलॉयर से पहले आप अपने साथ dishonesty कर रहे हैं, चुके आप वो सारी चीज़ां कोट कर रहे हैं, जो आप ना थे, ना है और ना ही शायद होंगे, लेकिन अगर आप वो बनना चाहें, तो मुम्किन है, कि आप मस्तक्विल करीब में वो बन भी जाएं, लेकिन इसके संजीदा नताइज आप देख सकते हैं, इससे क्या हो सकता है, मिनिमम ये होगा, कि आपको उस फर्म से, उस और्गनाइजेशन स या उसे इदारे से निकाल दिया जाएगा, और अगर इससे ज़ादा सीरियस एक्षन हुआ, तो आपको फाइन भी बे करना पड़ सकता है, और हो सकता है, कि अगर आप गर्मेंट के किसी शोबे में अपलाए करने से कासिर हो जाएं, और यह इसको अगर उसने बड़ी साद में बात करें, तो मिसाल के दोर पर आपकी CGPA 3.7 थी, तो आपने अपनी CGPA को क्या कर दिया, 3.9 बना के पेश कर दिया, तो जब आप थे ही नहीं, हो सकता है, कि आपको 3.9 पे ज़्यादा टफ क्विस्चिन का जो है, सामना करना पड़े, जो आपको समझ ही ना है, या जो आ आपकी अकल से बालातर हो, चुक्या आपकी रेंज 3.7 है, और आप कहां मूव करें, 3.9 की तरफ, तो यह क्या होगा, यह डिगरी फ्रॉड होगा, और इस से आपको प्रिजन और मैने जिस तरह पहले बता है, कि आपको जुर्माना भी हो सकता है, और बाकी भी चीजें आप आपको भुगत नहीं पड़ सकती है, लास्ट में इसका एक पॉइंट है, कि अपना कवर लेटर हमेशा इंकलूट किया करें, उससे क्या होता है, सीवी बेसिकली एक लिमिटेड चीज है, सीवी के अंदर यह होता है, कि हमारे पास एक लिमिटेड स्पेस होती है, हमारे पा आप अपनी अप्लिकेशन को एक परस्नलाइज एफट दे सकते हैं, इससे आप वो वो चीजें कोट कर सकते हैं, जो आप अपनी सीवी में कोट नहीं कर सके, या आप अपनी जो है किसी डिसेबैलिटी के बारे में या किसी अपनी एक्स्ट्रा अबिलिटी के बारे में बता सकते हैं और अपनी वर्क हिस्ट्री के गैप्स को जो है एक्स्प्लेइन कर सकते हैं मिजाल के तौर पर एक एम्प्लायर देखता है कि इस बंदे ने 2015 में फलां और्गनाइजेशन में काम किया लेकर नेक्स्ट और्गनाइजेशन का सीक्वенस है हो 2017 का है तो ये इतनी टाइम में या इतनी देर में क्या करता रहा है तो आप उसको वहाँ पर explain कर सकते हैं इसके लावा cover letter में आप ये भी code कर सकते हैं कि आप ही वो right person right choice वो best of the best है या नहीं जो इस job के लिए rightly suitable है तो ये थी जनाब आज के इस audio lecture में CV writing के हवाले से बात तो last में जो है मैंने एक CV sample attach कर दिया है ये CV sample आपकी निगाहों के सामने आप इस CV sample को जो है देख सकते हैं इसके अंदर सबसे पहले जनाब एक साहब है जिनका नाम है Dorothy doctor MD इन्होंने अपना address दे रखा है 3204 विंडोबर वे हॉस्टन और आगे जो है उन्होंने अपना address दे रखा है इनका email address है Dorothy doctor at the rate of email.com ये sample के तोर पर दी गई है चीज़ें इसलिए प्रॉपर कोई domain या number या sequence आपको नहीं नज़र आ रहा इसके लावा उन्होंने अपना cell phone दिया है जो के वैसे देना लाजमी है नीचे जो है curriculum vitae अब यहां लिखा है इसका मतलब यह नहीं है कि इन्होंने curriculum vitae यहां लिखा जा सकता है लेकिन जो बिलकुल उपर है यानि Dorothy doctor के ओपर curriculum vitae लिखना ये मुनासब तरीका नहीं है अचा यहां पर उन्होंने अपना दो लाइनों में अपना जो है एक short introduction दे रखा है कि dedicated and patient focused MD position to excel within residency providing opportunity to growing knowledge and therapeutic practice of pediatric medicine तो यह उन्होंने अपने हवाले से कुछ details दे रखी है इसके लावा उनकी education है अब आप यह देख लें कि इन्होंने MD यानि अपनी highest qualification को सबसे पहले code किया ऐसा नहीं किया है कि उन्होंने पहले BS बताया है फिर अपनी जो उनकी पहले की primary education पी उसको code किया है बलके नहीं उन्होंने अपना पहले जो 2018 का session है वो बताया है उसके बाद 2014 की बात किया honors awards की बात कर लें तो इनको यह जो awards है वो जी डेवर्ड गिफन medical scholarship है वो यह चार साल से जो है लेते आ रहे हैं इसके लावा इनको department की दरफ से एक biology award मिला हुआ है dean's की list में इनका नाम है examination के हवाले से इननों कुछ काम कर रखा है work experience की बात कर रहे है तो UCLA जो है जनाब department of oncology इसके अंदर इनका एक work experience है research assistant रहे है इसके लावा resident assistant रहे है volunteer experience को भी उन्होंने court कर रखा है तो यह है जनाब CV writing और curriculum बीटे उमीद है कि आप तमाम लोगों को CV writing के हवाले से बड़ी detail के साथ यह समझा गया होगा बहुत सारी चीज़ें CV हैं जिनको मैंने court नहीं किया या मुझसे miss हो गई होंगी वह सारी चीज़ें लेकिन एक general और specific CV के लिए यह सारी चीज़ें required होती हैं जिनकी हम बड़ी तफसी CV writing में कोई भी मसला हो या मामला दरपेश हो तो आप आसानी से YouTube के comment section मुझसे इस हवाले से पूचखते हैं तो मैं इंचाला आपको इसका जवाब दिया दूँगा इस उम्मीद के साथ और इस दौा के साथ कि यह topic आपको मजीद समझाए और आप अपनी दुनियावी और अ पूर दौर दौर आप